Good morning friends, currency pre market analysis पे आप सभी का स्वागत है। आज है third of October 2023। Last end of the September में DOLLARINDEX का एक लेवल था एंड सेकेंड अक्टूबर मंडे जब हमारा इंडियन मार्केट क्लोज था ड्यू टू गांधी जयंती, वहाँ पे DOLLARINDEX में काफ़ी कुछ चेंजेस हुआ है, काफ़ी कुछ हलचल से। आइए देखते हैं चार्ट में कि यहाँ से हम क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं। सो DOLLARINDEX अभी है आपका 107.08, काफ़ी स्ट्रेंथ यहाँ पे दिख रहा है। रिवर्सल का कोई नामो निशान दूर दूर तक नहीं दिख रहा है। जब तक नामो निशान नहीं दिखता है तब तक हम मीन्स सेलिंग के लिए या वीकनेस के लिए ज़्यादा कुछ सोच विचार करके फायदा नहीं है। Certain conditions are there, if those conditions are fulfilled then and only then DOLLARINDEX may start giving the signals that I am now moving downward. लेकिन अभी तक वैसा कुछ मीन्स इंडिकेशंस हमें दिख नहीं रहा है। तो इमीडिएटली जो रेजिस्टेंस है DOLLARINDEX में वो है आपका 107.30 से 108.00 के बीच में एक रेजिस्टेंस है। हमें देखना है कि इस हफ्ते में क्या इस एरिया पे रेजिस्टेंस लेने का कोई इंडिकेशंस DOLLARINDEX दिखाते हैं या नहीं। जब तक नहीं दिखाते हैं तब तक हमें इंतजार करना है। डॉलर रुपी कंसोलिडेशन जारी है विद इन आपका 82.80 on the lower side and 82.30 on the higher side. जब तक इस रेंज के अंदर में घूमते रहते हैं तब तक बराबर है। यहाँ पे दो डाइवर्ज व्यूज मेरे पास है। एक डाइवर्ज व्यू है टेक्निकली और as well as the global currency के हिसाब से, ग्लोबल करेंसी एंड टेक्निकल के हिसाब से ऐसा लग रहा है कि डॉलर रुपी ऊपर की तरफ जाने के लिए तैयार हो रहा है। Only thing is the invisible hands जो आपका 82.20, 83.20 से 83.40 के बीच में अच्छा स्ट्रॉन्ग प्रेजेंस दिखा रहे हैं। लेकिन कब तक वो दिखाएंगे या नहीं दिखाएंगे पूरा का पूरा उन लोगों के डिसीशंस के ऊपर है। क्या वो डिफेंड करना चाहते हैं या डिफेंड करना नहीं चाहते हैं, सडनली किसी दिन गायब हो जाएंगे या नहीं होंगे, पूरा का पूरा डिसीजन मेकिंग प्रोसेस उन लोगों का है। So we are not here to means direct them, they are capable enough to means uh, decide what needs to be done as far as the currency is concerned. So हम उनके रास्ते पे ही चलना चाहेंगे। मीन्स क्या वो मीन्स मीन्स सेलिंग इंटरेस्ट दिखाते हैं या नहीं करते हैं या छोड़ देते हैं। जैसे जैसे वो इनिशिएटिव्स लेंगे हम उसी हिसाब से चलना पसंद करेंगे, क्योंकि बड़े चट्टानों से पंगा नहीं लिया जाता है। That being the case, जैसे जैसे रुपी कंसोलिडेट होता है तो क्या ये ऊपर की तरफ ब्रेक डाउन, ऊपर की तरफ ब्रेकआउट करते हैं या नहीं, वो एक व्यू है। Second view is that the moment Indian index is means bond market is means introduced into the FTSE market तब अच्छा खासा मीन्स डॉलर इनफ्लोज आने वाला है। लेकिन वो डॉलर इनफ्लोज कब आएगा नहीं आएगा उसके ऊपर हमें रेगुलर बेसिस पे मॉनिटर करना है। जीबीपी डॉलर में अच्छा खासा धुलाई पिटाई कुछ भी बोलिए हो गया है। यहाँ पे थर्सडे एंड फ्राइडे को रिवर्सल मीन्स पुल बैक देखा गया था, लेकिन फ्राइडे का जो कैंडल था वो एक पिन बार बनाया हुआ था। पिन बार के हाई के ऊपर ही हम कुछ लॉन्ग के लिए सोच सकते थे, जो मंडे के दिन यानी कल के दिन कुछ हुआ नहीं है। That being the case rather यहाँ पे उल्टा नीचे की तरफ चला गया है। अभी एक ही चीज है कि जब तक ये मंडे का कैंडल प्राइस एक्शन के हिसाब से मंडे का कैंडल के हाई के ऊपर जब तक क्लोज नहीं दे देता है, मैं भी आज के दिन मंगलवार, वेडनेसडे, थर्सडे या फ्राइडे, तब तक हमें कोई बुलिश बायस यहाँ पे नजर नहीं आ रहा है। So sell upticks may be continued in this instrument till Monday का हाई के ऊपर क्लोज नहीं दे देता है। अभी आपके हैं यू जीबीपी आईएनआर, यहाँ पे भी नेगेटिविटी छाए हुए है। Daily RSI below 40, taking after taking resistance near 40 around 37 38, ये फर्दर नीचे की तरफ जाने का तैयारी मीन्स कर रहा है। दैट बीइंग द केस, इस करेंसी इंस्ट्रूमेंट में भी सेल अपटिक्स में भी कंसिडर्ड। आपका जो भी सेलिंग स्ट्रेटेजीज है उसको लोअर टाइम फ्रेम में लगा के आप विथ स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉसेस खेल सकते हैं। यूरो डॉलर पे भी सिमिलर स्ट्रक्चर्स हैं। थर्सडे एंड फ्राइडे को बाउंस बैक करने का, पुल बैक करने का प्रयास किया था, लेकिन फ्राइडे का जो कैंडल था वो एक पिन बार था। Price rejection at the upper end, that being the case, इसके ऊपर जब तक नहीं जाता था तब तक पॉजिटिविटी नहीं आता था। रेदर कल के दिन में हमने देखा एक स्ट्रॉन्ग नेगेटिव कैंडल। ये स्ट्रॉन्ग नेगेटिव कैंडल के बाद यहाँ पे हमें जब तक इस मंडे के हाई के ऊपर प्राइस नहीं सस्टेन करता है तब तक मीन्स डेली टाइम फ्रेम में लॉन्ग बिल्डअप नहीं होता है। सो कंसिडरिंग दैट फैक्ट, जब तक इसके ऊपर नहीं जाते हैं तब तक sell on rise, sell upticks may be considered. Euro INR similarly negativity छाया हुआ है, sell upticks may be considered in this instrument also. Dollar yen पे डॉलर येन 149 छू छू कर रहे हैं और हम लोग यहाँ पे सेलिंग के लिए इंतजार कर रहे हैं कि बीओजे आएगा बेचेगा, बीओजे आएगा बेचेगा, लेकिन बीओजे का नामो निशान नहीं है। उनका भी अपना खुद का डिसीजन मेकिंग प्रोसेस है, इंटरवीन करेंगे या नहीं करेंगे, we can only expect, we can only guess, but action जो लेना है या नहीं लेना है वो बीओजे के ऊपर है। जब तक यहाँ पे स्ट्रॉन्ग सेलिंग इंडिकेशंस नहीं आते हैं तब तक हमें थोड़ा सा केयरफुल होना है, because it is a psychological level 150। And yen INR similarly buying के लिए हमें इंतजार करना है, लेकिन आ नहीं रहा है यहाँ पे, तो हमें इंतजार करना पड़ेगा। डॉलर कैंडी पे कैंडी काफी वीक हो चुका है। I think it's the 27 week low in Canadian dollar. Just a second, let me check the report.
Yes, Canadian dollar hits 27 week low. So यहाँ पे आप अगर मेरा 22, 23, 24 सितंबर का Canadian Dollar का एनालिसिस देखोगे, वहाँ पे दो कैंडल इंपॉर्टेंट था। एक था आपका 19 सितंबर का लो और दूसरा वाला 21 सितंबर का हाई। जब तक आइदर साइड ब्रेकआउट नहीं करता प्राइस ज़्यादा मीन्स कंसोलिडेट करेगा, और एक बार आइदर साइड ब्रेकआउट करते तो उसी डायरेक्शन में मूव करने का प्रयास करेगा। ये ऊपर की तरफ ब्रेकआउट किया है और इमीडिएट जो रेजिस्टेंस था 1.3650 का उसको भी तोड़ के ऊपर चला गया है। ये जो रेजिस्टेंस 1.3650 काफी क्रूशियल था क्योंकि सेवरल टाइम्स यहाँ पे टेस्ट कर चुका है। दैट बीइंग द केस, क्या यहाँ पे दोबारा रेजिस्टेंस लेगा? लेकिन ऐसा प्रतीत नहीं होता है। ऑलरेडी तीन बार इसको टेस्ट कर चुका है, चौथे बार लगता नहीं है कि यहाँ पे रेस्पेक्ट करके फिर दोबारा नीचे की तरफ आएगा। रेदर थोड़ा पुल बैक में यहाँ पे अगर इस टाइप का आके फिर ऊपर जाता है, in such a case we can consider for long buildup. लेकिन price action is supreme, we need to consider, we need to keep the action in mind. Aussie dollar पे ये रेक्टेंगल के अंदर में ही चल रहा है, इसको चलने देते हैं जब तक आइदर साइड ब्रेकआउट नहीं करते। एक बार ब्रेकआउट होता है तो इक्वल अमाउंट का एक आइदर डायरेक्शन नीचे की तरफ ब्रेकडाउन करता है तो ये जो बॉक्स का रेंज है उतना नीचे आएगा। अगर ऊपर की तरफ ब्रेकआउट करते तो बॉक्स के रेंज के हिसाब से उतना ऊपर जाने के लिए ये तैयार कर सकता है। C N H seven point three two five ये काफी मीन्स आज कल और आज दोनों दिन में थोड़ा स्ट्रेंथ लूज कर रहा है, सी एन एच डेप्रिशिएट और भी कर रहा है, लेकिन पीबीओसी स्ट्रॉन्ग हैंडेडली डिफेंड करने के लिए बैठे हुए हैं। तो जब तक पीबीओसी इज देयर इसमें ज़्यादा कुछ खतरा नहीं है। लेकिन एक बार अगर पागलपंथी छा जाता है सी एन एच डेप्रिसिएशन में, उसका एक इम्पैक्ट डॉलर रुपी में भी आ सकता है। क्रूड ऑयल अच्छा खासा वीक हो चुका है। यहाँ पे ये हमें देखना था कि यहाँ पे सपोर्ट लेके दोबारा ऊपर जाता है या सेल ऑफ होता है। आ, आ, अगर हम देखेंगे ब्रॉडर पर्सपेक्टिव में हमारा ये टारगेट था कि 105, 106 की तरफ, तो यहाँ पे वीकली बेसिस पर हम देखेंगे कि वीकली बेसिस में यहाँ पे सपोर्ट लेके ये ऊपर जाता है या नहीं। और डेली बेसिस में एक छोटा सा एम पैटर्न आया है यहाँ पे। ये जो कैंडल आपका ट्वेंटी सिक्स सितंबर का, इसके लो के नीचे इक्वल अमाउंट में भी आपका 85, 50, 85, 70 के तरफ ये डॉलर BRENT क्रूड जाने के लिए प्राइस एक्शन के हिसाब से जा सकते हैं। तो उसके बाद ये मीन्स क्या बाउंस बैक करता है या नहीं करता है वो हमें देखना पड़ेगा। अभी है US ten year treasury, US ten year treasury में अच्छा खासा स्ट्रेंथ दिख रहा है 4.677, यहाँ पे काफी स्ट्रेंथ है। जब तक कि यहाँ पे फेड कोई डिसीजन नहीं लेते कि रेट पॉज का एनफ इज एनफ, यहाँ से हम पॉज करेंगे या कट करना चालू करेंगे, तब तक ये हायर ऑर्बिट में ही रहने वाले हैं। यूएस टू ईयर ट्रेजरी थोड़ा सा यहाँ पे डिफरेंट है टेन ईयर के वर्सेस में, दैट इज वाई आपका जो नेगेटिव इन्वर्शन कर्व है, that means the difference between the two, ये आपका तीस चालीस फोर्टी एट बेसिस पॉइंट्स का हो चुका है, फोर्टी फोर बेसिस पॉइंट्स का, हाँ यस 44 बेसिस पॉइंट्स का। तो यहाँ पे टेन ईयर ट्रेजरी में काफी तेजी है, विसा भी टू ईयर में थोड़ा ये रेजिस्टेंस लेने का प्रयास कर रहा है। सो दोनों में थोड़ा डिफरेंट स्टोरीज है, two year versus ten year. So currency daily analysis, pre market analysis अभी के लिए इतना ही। आशा करता हूँ ये प्रेजेंटेशन आपको अच्छा लगा होगा। इफ सो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए एंड शेयर कीजिए among your friend circle. Those who have not subscribe to my channel, request all to subscribe. तो हियर अभी के लिए इतना ही, बाय बाय।